हेलो एवरीवन एंड welcome आज के हमारे इस वीडियो में। आज इस वीडियो के माध्यम से हम हमारी नेक्स्ट CRDI ट्रेनिंग और सरप्राइज यानी CRDI प्लस डोजर की जो ट्रेनिंग है वो दोनों ही कंबाइन करके हम ऑर्गेनाइज करवा रहे हैं इस बार, क्योंकि बहुत लोगों को, मैं खुद भी हमारा वर्कशॉप है और मैं समझता हूँ इस बात को कि अपग्रेड करना बहुत ही ज़रूरी हो गया है आजकल के इस कॉम्पिटिटिव टाइम में। इतना ज़्यादा कंपटीशन है कि जब तक आप खुद को अपग्रेड नहीं करते हो तब तक आपको कोई ना कोई जो है डाउन करने वाला आपके आसपास जो है मिल ही जाता है। तो बहुत ज़रूरी है कि हम अपग्रेड करें। साथ ही कस्टमर भी इस बात को नोटिस करता है कि अब एक वर्कशॉप ऐसा है जहाँ पे डोज़र, CRDI और एक्स्ट्रा वर्क यहाँ पे हो रहा है, टर्बो या आपका पावर स्टेयरिंग। एक वर्कशॉप ऐसी है जहाँ केवल पंप और इंजेक्टर रिपेयर हो रहे हैं। तो ऑब्वियसली कस्टमर्स भी प्रेफर करते हैं कि भाई हम एक ही जगह जाएं, सारा काम करवा करके अपना जो भी अपनी गाड़ी में लगवा करके फिर उसे स्टार्ट करवा के जाएं। तो इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए, और क्वेरीज भी हमारे पास बहुत थी कि डोज़र की कब करवा रहे हैं और CRDI की कब करवा रहे हैं, तो बहुत मुश्किल हो जाता है CRDI के लिए अलग से आना, डोज़र के लिए अलग से आना। तो इस चीज़ को हम इस बार एक ही साथ कंबाइन करा रहे हैं। 25, 26, 27, 28 और 29। 25 मार्च, 26 मार्च से लेकर के 25 मार्च से लेकर के 29 मार्च तक की ये ट्रेनिंग हमारी रहेगी। 25 मार्च यानी फ्राइडे, सैटरडे, संडे, मंडे और ट्यूसडे, तो ये 5 दिन ट्रेनिंग रहेगी। शुरू के 3 दिन जो ट्रेनिंग है वो CRDI की रहेगी, common rail direct injection system की। और <clears throat> आपका जो मंडे और ट्यूसडे है, 2 दिन जो है वो आपकी डोज़र की ट्रेनिंग रहेगी, जिसमें हम BS4 का डोज़र और BS6 का डोज़र भी डिस्कस करेंगे। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। BS6 का डोज़र टाटा का, वो भी हम इसमें देखेंगे कि कैसे फंक्शनिंग है, क्या वर्किंग है उसकी। तो ये इस बार हमारी ट्रेनिंग में रहेगा। ट्रेनिंग के दौरान जितने भी लोग नए हैं मेरे चैनल पे, उनको मैं बता दूं कि हमारा वर्कशॉप आगरा में है और खुद का वर्कशॉप है, ट्रेनिंग सेंटर उसी वर्कशॉप में फर्स्ट फ्लोर पे हम चलाते हैं अपना। तो ट्रेनिंग आपकी हमारे ट्रे, ट्रेनिंग सेंटर पे ही रहेगी आगरा में। तो पहले 3 दिन जो CR की ट्रेनिंग रहेगी, कई लोग ऐसे हैं जो अपना काम स्टार्ट करते हैं, कई ऐसे हैं जो काफ़ी अरसे से काम कर रहे हैं बट मुश्किल आती है उनको काम करने में।
तो सबको इंडिविजुअली ही ट्रीट किया जाएगा कि जो इंसान नया है काम में उसके ऊपर आप एकदम से अगर मैं सब कुछ आ, उसको थोप दूँगा तो वो आउट हो जाएगा बिल्कुल ही। तो उसी हिसाब से इंडिविजुअली पर्सन टू पर्सन देख करके ही हम ट्रेनिंग ऑर्गेनाइज करेंगे, जिसमें हम आपको बॉश, डेल्फी, डेंसो, सीमेंस इनके इंजेक्टर कैसे खोलने हैं, क्या-क्या हमें देखना है, किस तरीके से रिपेयर करने हैं, और सबसे इम्पॉर्टेंट, सबसे इम्पॉर्टेंट जो हम लोगों का काम है वर्कशॉप में, वो एक प्रैक्टिशनर का काम है। वो कोई, मैं उसे एक बिजनेस की तरह नहीं देखता, मैं उसको देखता हूँ एक प्रैक्टिशनर की तरह, जैसे डॉक्टर का काम होता है कि इस मरीज़ को कौन सी दवाई देनी है और उससे ये कितना सही होगा। तो वैसे ही डिसीजन मेकिंग सबसे इम्पॉर्टेंट कि जब किसी कस्टमर के <clears throat> injector और पंप आते हैं तो उसे क्या डिसीजन देना है। कई बार ऐसा होता है कि पंप नोजल डाउन है, पर ये नहीं है कि उसी का फॉल्ट है गाड़ी में, तो उसको उसके हिसाब से ही ट्रीट करना है। तो डिसीजन मेकिंग कैसे करें, कैसे हम कस्टमर को, कस्टमर की प्रॉब्लम को समझ के, कस्टमर की गाड़ी में जो प्रॉब्लम है उसको समझ के उसका समाधान करें, ये डिसीजन मेकिंग, इसके ऊपर भी हम काफ़ी काम करेंगे। एक इस बार हमने क्वेश्चन आंसर्स का अलग सेशन रखा है पूरा थ्योरेटिकल। तो शुरू के तीन दिन इन इंजेक्टर्स को खोलना और कसना, और फिर किस तरीके से हमें डिसीजन बनाना है, क्या-क्या टेक्निकल पॉइंट्स हमें नोट करने हैं जिसके आधार पे हम ये डिसीजन बनाएं। उसके तीन दिन के बाद जो है दो दिन हम डोज़र की ट्रेनिंग करेंगे, जिसमें हम डोज़र को डिसमेंटल करना, क्यों वर्क करता है, क्यों लगाया गया है, क्या-क्या हमें इसमें रिप्लेस करना है, क्या रिप्लेस नहीं करना है। और जैसे एक पंप हम सेट करते हैं मशीन पे, तो हम उसकी full load, starting, idling, full load, cut off, ये सारी रीडिंग्स देखते हैं। उसी तरीके से डोज़र में हम क्या-क्या स्टेप्स पे कौन-कौन सी रीडिंग देखें, कैसे हम डिसीजन उसका बनाएं, कैसे उसको हम गाड़ी पे भी कैसे हम उसको क्या-क्या फॉल्ट हमें देखना है, क्योंकि डोज़र जितने भी लोग करते हैं उनके साथ एक कॉमन प्रॉब्लम होगी कि डोज़र हमने करके दिया और वहाँ से फ़ोन आ जाता कि सर आपका डोज़र काम नहीं कर रहा है। तो उस समय क्या-क्या छोटे-छोटे ट्रिक पॉइंट्स हैं जो हमें करना है और हम उसको इजीली सॉल्व कर सकते हैं, ये चीज़ हम हमारी ट्रेनिंग में देखेंगे। ट्रेनिंग आपकी आगरा में है और पाँच दिन की ट्रेनिंग होगी। जो लोग तीन दिन की ट्रेनिंग करना चाहते हैं सी आर की, वो सी आर की कर सकते हैं। जो डोज़र की करना चाहते हैं वो डोज़र की कर सकते हैं। कंबाइन करना चाहते हैं कंबाइन कर सकते हैं। यदि अलग-अलग आप ट्रेनिंग करते हो तो आपकी फ़ीस जो है पचपन सौ रुपये सी आर के लिए और पचपन सौ डोज़र के लिए।
सीआर की तीन दिन, डोजर की दो दिन की होगी। अगर आप कंबाइन करते हो तो सेवेंटी फाइव हंड्रेड में आपको ये दोनों ट्रेनिंग्स आप हमारे यहाँ पे आके कर सकते हो। टोटल सीट्स अवेलेबल स्ट्रिक्टली केवल 20 सीट हम रखेंगे इस बार हमेशा की तरह, और बिल्कुल भी एक जने एक्स्ट्रा भी हम बिल्कुल अपॉइंट नहीं करेंगे हमारे बैच में। लंच हमारी तरफ से होगा एज it is, पाँचों दिन, तीन दिन या दो दिन, जैसा भी आप अपने लिए उचित समझें। और इसके अलावा रजिस्टर कैसे करना है, <clears throat> तो रजिस्टर करने के लिए आप स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे तुरंत फ़ोन करिए और जो भी बातचीत है वो अपनी बातचीत करके आप अपनी सीट बुक करा सकते हो। प्री बुकिंग्स होती हैं सीट की। तो I hope अभी तक हमने काफ़ी बैच निकाले और एक मेरा अनुभव रहा है कि कहीं ना कहीं हमने जो रोल प्ले किया है उससे मैं संतुष्ट हूँ एटलीस्ट, कि लोगों को जो भी प्रॉब्लम्स आती हैं या वो हमारे साथ डिस्कस करते हैं और कुछ ना कुछ जो भी हमारे एक दायरे में है वो हम कोशिश करते हैं कि आपको हेल्प आउट कर सकें। तो जो भी आप इसके अलावा अन्य बात है आप डायरेक्ट फ़ोन पे इनसे बात कर सकते हैं। स्क्रीन पे दो नंबर दिए गए हैं, दोनों में से किसी भी फ़ोन करके आप जो है अपनी बुकिंग करा सकते हैं। एक कमल जी का नंबर दिया है और एक मैंने आपको दीनदयाल जी का नंबर दिया है। तो I hope आपको इन ट्रेनिंग से अब तक बेनिफिट रहा है और आगे भी रहेगा। Thank you. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।